हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? प्यारे बच्चों, आज के डेली डोज प्रॉब्लम में टॉपिक हमारा है ऑप्टिक्स, ठीक है। और उसका एक पाथ फाइंडर का एक क्वेश्चन है, बिल्ड अप योर अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं। If a cylindrical container filled with mercury is rotated with an velocity, sorry यहाँ पे आपका होना चाहिए एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है ना, एंगुलर वेलोसिटी, एक सेकेंड, हाँ एंगुलर वेलोसिटी, ओके, ठीक है। तो आपसे ये कहता है कि angular velocity omega about its vertical axis of symmetry, the mercury air interface take shape of paraboloid of revolution. If this surface is used as a mirror, where should a photo film be placed to get a clear picture of distant star? Acceleration of free fall is. देखो भैया, क्वेश्चन में ना कंफ्यूज नहीं होना है। <clears throat> आपसे बोला कि फोटो फिल्म कहाँ पे लगाना है, मतलब आपसे बोला कि स्क्रीन कहाँ पर लगाना है, मतलब आपसे पूछा है कि व्हाट शुड बी या what would be the location of image. भैया जहाँ पे इमेज uh, बनेगी वहीं तो आप स्क्रीन लगा लगाओगे ना, सीधी सी बात ये है, है ना। तो मतलब कुल मिला जुला कि हमसे लोकेशन ऑफ इमेज या कहाँ पर इमेज बनेगा वो बता दीजिए, वो हमसे पूछा है, ठीक है ना। अच्छा, तो एक बार आप सभी लोग पॉज करें, वीडियो को ट्राई मारे। बहुत टफ क्वेश्चन नहीं है भाई ये, बहुत आसान क्वेश्चन है, बट ठीक है, अगर आप एक स्टेप सोच ले जाओगे तो आपका क्वेश्चन बन जाएगा। एक मतलब ये पंद्रह से बीस सेकंड में होने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, तो आई होप सभी लोगों ने आपने इसको ट्राई किया होगा। अब जो मैं बता बता रहा हूँ आप वो देखिएगा। अगर आपने कहीं कोई चीज़ मिस कर दिया किया तो आपको कम से कम दो टॉपिक सिखाने के लिए सफिशिएंट क्वेश्चन है। पहला वाला टॉपिक जो कि फ्लूइड वाले सेगमेंट से उठाते हैं हम लोग कि रोटेटिंग कंटेनर हमारे पास अगर है, ठीक है, अगर इसमें कोई फ्लूइड ऐसे हमने फील्ड कर फिल कर रखा है और उसको एक्सिस ऑफ सिमेट्री के अबाउट हमने घुमा दिया है ऐसे, तो जो मेनिस्कस का शेप पहले ऐसे था, एकदम हॉरिजॉन्टल फ्लैट था, वो मेनिस्कस का, का शेप क्या हो जाता है, अगर टू डी में बात करें तो पैराबोला बन जाता है और थ्री डी में अगर बात करें तो पैराबोलॉइड बन जाता है ऐसे, ठीक है ना। अच्छा, इसके रिगार्डिंग कुछ मैं इंपॉर्टेंट बातें आपको जो है रिवाइज करा देता हूँ, क्योंकि आपको सब देखने को मिलेगा, उस पर बेस्ट क्वेश्चन भी मिलते हैं। मान ले बेटा आपका ये इनिशियल लेवल था जब आपने रोटेट नहीं किया उस, उस कंटेनर को, लिक्विड लेवल ये था, बट जब आपने इसे रोटेट करना चालू कर दिया ऐसे, तो ये ऐसे बन जाता है कुछ इस तरीके से। आपको जो ये चीज़ें याद रखनी वो ये है बेटा कि इस ओरिजिनल लेवल से जितना ऊपर जाएगा हाईएस्ट पॉइंट, उतना ही जो लोएस्ट पॉइंट है वो उतना उतनी डिस्टेंस पर नीचे होगा। मतलब अगर ये स्मॉल एच है तो ये भी स्मॉल एच हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा, ये बहुत जगह इस्तेमाल हम लोग करते हैं। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि इसका जो इक्वेशन आएगा, इस कर्व का इक्वेशन जो आएगा, है ना, ये कर्व एक पैराबोला है और इसका इक्वेशन ये होता है। अगर मैं इस वाले पॉइंट को, लोएस्ट पॉइंट को ओरिजिन मान लूँ, है ना, इस लोएस्ट पॉइंट को अगर मैं ओरिजिन मान लूँ, इसको, इसको एक्स एक्सिस बोलता हूँ, इसको वाई एक्सिस बोलता हूँ, तो किसी पॉइंट का अगर कोऑर्डिनेट अगर एक्स कॉमा वाई है तो उनमें रिलेशन इस तरीके से आता है, y is equal to omega square x square upon two g, है ना। अच्छा, ये कैसे आता है? बहुत आसान बच्चे कि आप इस वाले फ्लूइड एलिमेंट का जो है एफ बी डी बना लो, इस पर एक जो है फोर्स यहाँ लग रहा होगा एम जी या डी एम जी ले लो, ठीक है। और <clears throat> चूँकि ये सर्कल में, ये पूरा सर्कल में घूम रहा है ऐसे, है ना, तो अगर आप कंटेनर के फ्रेम पे बात करो बैठ के, तो आप पर इसका, इस पर एक क्या लगेगा, एक स्यूडो फोर्स लगेगा डी एम इंटू ए। इन दोनों का जो रिजल्टेंट आएगा वो इधर कहीं आएगा, और जब रिजल्टेंट फोर्स इधर आ गया तो मिनिस्कस बेटा ऐसे बन जाएगा इसके परपेंडिकुलर, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि मिनिस्कस का शेप हमेशा इस तरीके से होगा कि फ्लूइड पार्टिकल पे लगने वाले फोर्स के हमेशा वो परपेंडिकुलर रहेगा। आई बात समझ? तो जैसे आप ये दोनों करते हो, ठीक है, इन दोनों जगहों से वो रिलेशन वहाँ से निकल के आता है वाई में, और फिर वो जो टैन थीटा निकल के आएगा उसको आप d y by d x करोगे, इंटीग्रेट करोगे, आपको मिल जाता है, ठीक है। पूरा नहीं जा रहा हूँ मैं, एक दो स्टेप आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप जाके वहाँ पे देखना एक बार, ठीक है ना। बट ये रिजल्ट याद रखना आप लोग, y is equal to omega square x square upon two g आता है, ठीक है। अब होता क्या बच्चे कि ये जो पूरा पैराबोलॉइड है, ये इसको मैं ओ पॉइंट के आसपास के रीजन को स्फेरिकल मान सकता हूँ, ठीक है ना। वो सारी बातें मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। अब अगर स्फेरिकल मान रहा हूँ तो अगर मुझे इस, इस स्फेरिकल कर्वेचर का अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर मिल जाए तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है स्टार्स बहुत दूर है, तो उनसे बनने वाला जो इमेज बनेगा फोकस पर बनेगा। कहाँ पर बनेगा? फोकस पर बनेगा। इस और स्फेरिकल मिरर में पता है अगर रेडियस ऑफ कर्वेचर मिल गया तो फोकस के लिए हम आर बाई टू कर देंगे, हमारा काम बन जाएगा। बट बेटा मैंने वही किया कि तीनों पॉइंट वही सारी बातें बता रही है ना। अब मुझे चाहिए फोकस, तो फोकस के लिए मैं क्या करूँगा, रेडियस ऑफ कर्वेचर चाहिए हमें। रेडियस ऑफ कर्वेचर का एक बहुत जनरल फॉर्मेट होता है बेटा कि अगर कोई कर्व का इक्वेशन पता है और रेडियस ऑफ कर्वेचर चाहिए तो आप सिंपल ये लगा सकते हो one plus d y by d x का whole square power three by two upon d two y upon d x square. आप चाहो तो यहाँ मॉड और लगा सकते हो ताकि ये वैल्यू पॉजिटिव आए, ठीक है ना। अब जब मैंने इसको डिफरेंशिएट किया इसको, तो हमें ये डिफरेंशिएशन मिला, ये y square into two x upon two g और ये पूरा पावर थ्री बाई टू चल रहा था, और नीचे का दो बार डिफरेंशिएट करोगे तो आएगा omega square upon two g. हमें कहाँ पे चाहिए radius of curvature? X is equal to zero पे चाहिए। जैसे आप जीरो रखोगे ऊपर वाला टर्म जीरो जाएगा, ये टर्म जीरो जाएगा, बचा नीचे वाला टर्म, ये जी ऊपर चला जाएगा, ये आर मिल गया। और जैसे ही आर मिल गया आपको पता है बेटा फोकस ही चाहिए था हमें, और फोकस क्या होता है r by two g upon two omega square, ठीक है ना। तो ये रहा आपका एक ऐसा क्वेश्चन जिसमें ऑप्टिक्स और फ्लूइड का आप कह सकते हो इन्वॉल्वमेंट था। तो ऐसे जब भी मल्टीपल टॉपिक्स को इन्वॉल्व करके क्वेश्चन बनते हैं, जनरली ऐसे क्वेश्चन जो है आप कह सकते हो कि जो एग्जामिनर लोग होते हैं, जो पेपर सेट करते हैं, उनका एक तरीके से फेवरेट, अ, कंसेप्ट होता है ये, ठीक है। तो आई होप आपको सारी बातें समझ में आई होंगी बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, जय हिंद।